Hello friends, visual arts with Vinny में आपका स्वागत है। आप लोग बिल्कुल टॉपिक टू टॉपिक अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं और मेरे वीडियोस देख रहे हैं, उसके लिए थैंक यू। आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, उसके लिए थैंक यू। तो हमारी जो वेस्टर्न आर्ट की टाइमलाइन, वेस्टर्न आर्ट की कहानी चल रही थी, आप लोग मुझे इतने महीने से फॉलो कर रहे हैं और देख रहे हैं, तो हम उसी की कहानी को आगे बढ़ाते हुए आज रोम की कला, रोमन की कला का अंतिम और तृतीय भाग हम लेके आए। उसमें हम पढ़ाई करेंगे कि देखते हैं उसकी मूर्ति कला, हम वास्तुकला तक तो पढ़ चुके थे और मूर्ति कला और चित्रकला में क्या क्या काम हुआ है, क्या क्या परिवर्तन है, वो आज हम देखेंगे। आपको सब कुछ बताने वाली हूँ, वीडियो पूरी देखिएगा स्टार्टिंग टू एंड। एंड अगर फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, तो हर बार की तरह मैं यही कहना चाहूँगी कि प्लीज़ इसके पहले के दो भाग ज़रूर देखें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें और पुराने वीडियोज़ देखें, वो आपकी बहुत हेल्प करेंगे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में भी लिख के मुझे ज़रूर बताइएगा। तो अब हम अपना कहानी शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए, ये सब पहले की चीज़ें मैं बता चुकी हूँ। आप लोगों को अगर ये पूरा समझना है तो आप ये पहले के फर्स्ट और टू सेकंड पार्ट ज़रूर देखें। बहुत अच्छे से हम लोगों ने पढ़ाई करी है सबने मिलके इसमें, और वो आप देखेंगे तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। अब हम जो शुरुआत करने वाले हैं वो आज हम कैसे शुरुआत करेंगे दोस्तों? यस, मूर्ति कला से हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो आर यू रेडी? हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो मूर्ति कला क्या थी? देखिए, आर्किटेक्चर बहुत चीज़ देख ली, उसमें जो आर्क बनाने की तरीके था और उनने जो बेसिलिकास बनाई, वो सब चीज़ें कैसे वो वो पहले फायर प्रूफ नहीं थी, फिर फायर प्रूफ बनी, ये सब चीज़ें हम देख चुके हैं। और अलग अलग आर्किटेक्चर डिज़ाइंस भी, नॉट ओनली टेंपल चर्चेज और ऑडिटोरियम बने, और भी बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें, माने कि वो पुल हो या आ, हमारे थिएटर्स हों या वो प्लेग्राउंड्स हों, ये सब चीज़ें, स्टेडियम्स हों, ये सब चीज़ें रोमन ने बहुत सुंदर बनाई और सब कुछ हमने डिस्कस कर चुके हैं। अब हम देखते हैं कि मूर्ति कला में कहाँ क्या, कहाँ तक क्या थे। देखिए, यूनान मूर्ति कला में कहीं कम नहीं था। हमने मूर्ति कला की कहानी पीछे के उसमें जाइए तो आपको ये कहानी याद करने में बहुत इजी रहेगी। प्लीज़ आगे का याद जब करें तो पीछे को भुलाते नहीं जाइए। पीछे के जाते हैं तो हमने देख लिया कि क्या देखा था हमने कि ठीक है, पहले के समय में भगवान किंग्स सिर्फ उन्हीं के स्कल्पचर्स वगैरह बनते थे पहली सभ्यताओं में, वो देखा हमने। लेकिन यूनान में क्या हुआ, क्योंकि खेल की प्रवृत्ति ज़्यादा होने लगी तो बहुत से खिलाड़ियों की भी एक मेमोरियल फॉर्म में स्कल्पचर बनते थे, रियलिस्टिक स्कल्पचर बनते थे, ए टू जेड उसका एनाटॉमी वगैरह बहुत सही होता था, गॉड के भी बनते थे, भगवान के भी बनते थे। तो इस प्रकार से ह्यूमन फॉर्म में, मतलब यूनानियों ने भगवान को ह्यूमन फॉर्म में एक्सेप्ट किया था, तो इसलिए उस तरह की बहुत ही मतलब अति आकर्षक मूर्तियाँ बनी, ठीक है। ये तो थी कहानी यहाँ तक कि अब आगे जब रोमन साम्राज्य आया तो मूर्ति कला में कैसा परिवर्तन आया हम वो देख लेते हैं। तो रोमन ने एथेंस को वर्ष 86 ईसा पूर्व में हराया था, एथेंस को, ठीक है। रोम वापस लौटते समय वे ग्रीक मूर्तियों को भी साथ ले आए थे, ठीक है। उनने वहाँ पे एथेंस पे हरा दिया था, तो उनने क्या किया, फिर वो जब वापस आ रहे थे तो ऑब्वियसली ये एक राजा शासन चलता आ रहा है, हम भारत के उसमें भी देखते हैं कि वहाँ की जो वैल्यूएबल चीज़ें होती है वो उस पर हक अब जो जीता हुआ राजा होता है उसका होता है। तो सेम रोम ने भी क्या किया, उनने भी वहाँ की ग्रीक को मूर्तियों को अपने साथ लिया है, बिकॉज़ वो उनको पता था कि इन फ्यूचर और जो हिस्ट्री में इसका बहुत इंपॉर्टेंट महत्व है, इसलिए वो लोग उसको ले आए थे। कोई सिंपल चीज़ है, रोमन में संपन्न लोग इसे इन मूर्तियों के मालिक होने का गर्व मानते थे। मतलब आ, मैंने बोला था आपको, बताया होगा आपको, याद होगा तो कि जो यूनान के कलाकार थे, है ना, ये दोस्तों ध्यान रखना, यूनान के जो कलाकार थे वो इतने फेमस हो चुके थे कि वो इतने रिस्पेक्टेड हो चुके थे, मतलब उनको इतना सम्मानजनक माना जाता था कि वो दस लोगों की जमानत देते हैं, उस तरह की चीज़ है ना, हमारे आम भाषा में बोले तो वो लोग इतना, उनके लिए मतलब एक बहुत ऑनर की बात होती थी। तो उसी प्रकार से अगर देखिए आर्टिस्ट की, इतने आर्टिस्ट में इतना सम्मान दिया जाता था तो उसके आर्टवर्क को कितना सम्मान दिया जाता होगा। तो वही प्रकार है कि वो लोग बहुत अपने आप को एक अपना सम्मान मानते थे कि अब हम इसके हकदार हो गए। वो कोई मामूली मूर्तियाँ नहीं थी, वो बहुत बड़ी, बहुत वैल्यूएबल थी उनके लिए, ठीक है। रोम में संपन्न लोग इसे है ना मानने लगे, वो अपना गर्व मानते थे, लेकिन मूल मूर्तियों को अपर्याप्त उपलब्धियों के कारण उनकी प्रतिकृतियाँ का ऑर्डर करने के लिए बनाया गया था। उन्हें ये मैंने आपको बताया है कितनी बार, देखिए यूनान की जितनी मूर्तियाँ भी बताई है उसको मैंने आपको एक चीज़ बताई है कि देखो इसमें कितनी चीज़, कितने सारे जो फोटोज़ हैं वो मैंने अनुकृति के लगाए, मतलब कॉपी के लगाए, बिकॉज वो नष्ट हो चुके थे। तो वैसे ही कुछ चीज़ों की जो मूल रूप थी वो चीज़ कम मतलब डिक्रीज़ हो रही थी या कुछ भी कुछ नष्ट हो गई होगी, कुछ कहीं से कुछ ऐसा टूट गई होगी, तो उन लोगों ने फिर उसकी कॉपीज़ बनानी, प्रतिकृतियाँ बनानी भी शुरू कर दी। संपूर्ण रोमन साम्राज्य में भवनों तथा स्मारकों की मूर्तियों से अलंकरण किया गया था, ठीक है, कोई डाउट नहीं है इसमें कि है ना, इससे इनका अलंकरण किया गया था। चौराहों के फव्वारों, स्नान गृहों, मंदिरों, प्रेक्षागृहों, राजकीय भवनों, पुस्तकालयों, ये सारे आर्किटेक्चर हम डिस्क्राइब कर चुके हैं, यहाँ पे बने हैं जो उद्यानों आदि में मूर्तियों का आकर्षक देखते ही बनता है। अब देखिए एक ऑडिटोरियम्स बने, है ना, ऑडिटोरियम्स बने, चर्च बने, बेसिलिकास बनी, तो सिर्फ खाली एक वो तो नहीं छोड़ देंगे ना, नहीं, उसमें भी कुछ कुछ मूर्तियों का आकर्षण बना, यूज़ में हुआ, कहीं पे रिलीफ्स बनाई गई उसमें वॉल्स पे, है ना, कहीं पे मूर्तियाँ ही बनाई, है ना, तो उस प्रकार की चीज़ें भी यहाँ पे देखने को मिली।
पोम्पोई के एक घर में वीनस की मूर्ति मिली, जिसके अनावृत शरीर पर सुनहरी रंग से जालीदार बिकनी चित्रित कर दी गई है। मतलब ये इस प्रकार से था उनका जो ये देखिए आप ये देख रहे हैं, ये एक वीनस की मूर्ति मिली, साथ में ये छोटा मतलब पशु वो शिशु भी है, उसके ऊपर हाथ रख के वो खड़ी हैं और उनने गोल्डन मीन्स देखिए अभी तक सिर्फ मार्बल की मूर्तियाँ प्राप्त हुई थी, न्यूड मूर्तियाँ प्राप्त हुई थी, लेकिन इसमें क्या बताया देखा गया था, हमको मिला था कि जालीदार ड्रेसिंग ड्रेसअप भी कर रखा है उनको गोल्डन उससे लिखा है ना, सुनहरे रंग से जालीदार, वो वो भी उनको ड्रेसअप किया गया। तो ये कुछ नई चीज़ यहाँ पे देखने को मिली थी। आगे क्या है, रोमन स्कल्पचर्स सॉरी रोमन शिल्प ने हराक्लियस, परियो, किन्नरों, अश्वरोहियों आदि की विशाल प्रतिमा निर्मित की गई थी। ये सब उनका सब्जेक्ट था। हम्म? रोमन युग में एथेंस का हेलेनिस्टिक स्कूल पर्याप्त प्रसिद्ध था। वो एट द एंड टाइम पे था। एथेंस का जो हेलेनिस्टिक पीरियड का जो स्कूल था वो आ, बहुत फेमस था। आगे देखते हैं, इस युग में प्रसिद्ध शिल्पी थे क्लियोमेनोस तथा उनका पुत्र एपोलोनियस, है ना, क्या क्लेओमिनियस और एपोलोनियस। पेंटियो, सल्पनियन, क्रिटॉन, निकोलियो ये भी आदि मेन आर्टिस्ट इस समय के थे। शिल्पी मतलब स्कल्प्टर, ठीक है। अब क्या है, तो निकोलियो ने सूर्य की प्रसिद्ध मूर्ति का निर्माण किया, याद रखिए, ये देखिए सूर्य की प्रसिद्ध मूर्ति का निर्माण किया। जेनोदरस ने बुद्ध मर्क्यूरी जो सॉरी जेनोदरस ने मर्क्यूरी का बड़ा स्कल्पचर बनाया, ठीक है। इसका मैं फ़ोटो नहीं देख पाई हूँ, लेकिन आप ये देखिए बस कि ये सूर्य की मूर्ति निकोलाओ ने बनाई और जेनोदरस ने बुद्ध की प्रतिमा बनाई। ग्रीक प्रभाव के कारण इमारतों को सजाने के लिए ऐतिहासिक और युद्ध की विजय विजय दृश्यों को दर्शाने के लिए मूर्तियाँ उकेरी गई। ये मैंने आपको बताया कि वो मतलब वॉर सीन्स ये सब हम लोग and the at the end Hellenistic period में भी देख चुके हैं यूनान में कि ये सब चीज़ें चालू हो गई थी। वॉर के सीन, युद्ध चित्रण वो लोग बहुत सुंदर करने लगे थे। तो यही चीज़ें जो है मॉन्यूमेंट्स में भी देखने को मिली, वो लोग इस तरह के दृश्य उकेरते थे, ठीक है। देखिए ये आई है, रोमन लोगों को यह विचार पसंद आया और रोमन सम्राटों की वीरता को मूर्तिकला के लिए थीम के रूप में इस्तेमाल किया गया। मतलब एज अ थीम वो यूज़ करते थे कि अगर उनकी जीत हुई तो वो मूर्तिकला का यूज़ करके उस सीन को स्पेसिफाई कर दें, मतलब बता दें ऐसा, जो कि वो सालों साल जीवित रहे कि इस समय ऐसा हुआ था, उनकी वीरता साबित करने के लिए। वर्ष तेरह ईसा पूर्व में बना रोम में एक सॉरी के लिए थीम में इस्तेमाल किया गया। वर्ष तेरह ईसा पूर्व में बना रोम में एक वेदी, वेदी मीन्स जो एप्ट होता है है ना, सॉरी वेदी मीन्स बोलूँगी मैं आ, क्या बोल देंगे उसको, अल्टार जो होता है है ना, आप ये समझिए वेदी, ये देखिए ये इस प्रकार की ये वेदी बना था। ये क्या था कि एक वेदी पीएसी अगस्टे एक उपयुक्त उदाहरण माना जाता है, ठीक है, ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है। क्या है इसमें देखिए, यह रिलीफ की मूर्ति को पहले रोमन सम्राट ऑगस्टस को सम्मानित करने के लिए कमीशन किया गया था, जो रोमन साम्राज्य में शांति लाए थे, है ना, ऑगस्टस जो राजा थे वो। यह पुजारी की पकड़ में सम्राट के मॉडल उसके परिवार के सदस्यों और अधिकारियों के समूह को प्रदर्शित करता है। तो देखिए इस तरह का अल्टार बना गया था, ये आप देख रहे हैं, और इसमें जो ये चित्रण है ये सब मूर्तियाँ मूर्ति रूप में रिलीफ फॉर्म में ही आती है, ये इस तरह से। लेकिन इसका टॉपिक, इसका सब्जेक्ट क्या था, सम्राट ऑगस्टस, उनकी फैमिली, पुजारी, इस तरह के उसको उनने प्रदर्शन किया था। राजभवनों, राजकीय स्मारकों, मंदिरों तथा फोरम आदि में भवनों की दीवारों की ऊपरी भाग की भद्रिकाएं, पैनल तथा स्तंभों आदि पर रिलीफ के द्वारा उत्सव, जुलूस, राजपरिवार, अधिकारीगण, मंत्रीगण, जनता, पशु पक्षी तथा कहीं कहीं मिथकीय और विचित्र काम भी किया गया। तो इस प्रकार से उन लोगों ने कहाँ कहाँ पे देखिए, तो अब स्मारक वो तो बनाए उनने, हमने देखा बहुत सारे आर्किटेक्चर्स बनाए, तो उन्हीं के भवन पे, स्मारक पे, मंदिर पे, है ना, और जो पिलर्स हैं, भद्रिकाएँ ऊपर, जो पेडिमेंट्स, इन पे सब पे उनने ऐसा ऐसा काम किया है। इस युग की मानव कृतियाँ में व्यक्ति चित्रण का तत्व अधिक है। स्कल्पचर्स तो मैंने आपको बता दिए, है ना, रिलीफ के फॉर्म में है और ये है, लेकिन एक ये चीज़ कभी मत भूलिएगा, portrait sculpture. Portrait sculpture में इसका काम अब जाके रोमन में हमारी ये चीज़ ज़्यादा उभरी है कि व्यक्ति को देख के उसके कैरेक्टर का स्कल्पचर बनाना है, ठीक है, जिनसे इसका ऐतिहासिक महत्व है। शासक वर्ग, उनके परिवार के सदस्य, राजकीय अधिकारी अपनी मूर्तियां बनवाते थे। कोरिंथ, ओलंपिया, एथेंस में इनका प्रचुरता से निर्माण हुआ। ये तीन सेंटर थे, Corinth, Olympia and Olympia and Athens. यहाँ पे इनका बहुत अच्छे से निर्माण हुआ। क्या था? Portrait sculpture का। अब समझते हैं Portrait sculpture को थोड़ा। तो हमने वो पेंटिंग वो तो देख लिया, मूर्तियाँ और कहाँ पे थी, ये हम देखते हैं Portrait sculpture कैसा कहाँ था। तो मूर्तिकला में व्यक्ति चित्र की एक उत्कृष्ट परंपरा की स्थापना हुई, है ना। शरीर की रचना में शास्त्रीय नियमों का भी ध्यान रखा गया, ठीक है। एक व्यक्ति मूर्तिकला में अब देखिए कुछ नई चीज़ें तो आती है, है ना। आप बोल रहे हैं कि वैसी मूर्तियाँ वो लोग नहीं बना पाए, उसकी कॉपी कर पाए। लेकिन उनने कुछ नया क्या बनाया तो उन्हें इस प्रकार के Portrait sculpture वो लोग ज़्यादा बनाने लगे और बड़े सुंदर बनाने लगे। तो उसमें वर्ती, वो उनकी एक उत्कृष्ट परंपरा थी। शरीर का भी जो फिगर एनाटॉमी है, वो सब चीज़ें भी उनने पूरा जो पुराने नियम हैं जो नियमबद्ध थे, उन सब चीज़ों का उनने ध्यान रखा। शारीरिक सौंदर्य का आदर्श, नग्न मूर्ति तथा सैन्य वीरता का आदर्श गणवेश युक्त योद्धाओं की आकृति द्वारा प्रस्तुत किया गया, ठीक है। ये आप समझ रहे हैं, ये चीज़ें मतलब कुछ न्यूड भी मूर्ति बनी और कुछ जो विथ ड्रेसेस के साथ मूर्तियाँ इनकी बनी। प्रथम शती ईसा पूर्व में व्यक्ति प्रतिमाओं की दो शैलियाँ प्रचलित थी। वीरतामूलक, जिसमें शारीरिक गणनशीलता आदि पर विशेष ध्यान दिया जाता था, ठीक है। दो टाइप की शैलियाँ थी, जिसमें क्या है मीन्स कि आपका जो फिजिकल लुक है उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता था, ज़्यादा अटेंशन किया जाता था, कितना आ, उसका मतलब बोलेंगे कि उनके आ, हाथ हैं तो वो किस प्रकार के हैं, कितने टफ हैं, कितने सल सल हैं, किसमें क्या, वो सब चीज़ें जो है आ, वो हम बोलेंगे उसमें शारीरिक गलनशीलता में ज़्यादा ध्यान दिया जाता था। लेकिन दूसरा क्या था, प्रकृति सादृश्य मूलक, प्रकृति सादृश्य मूलक जिसमें प्राकृतिक विवरणों तथा व्यक्तिगत शारीरिक विशेषताओं पर पर्याप्त बल दिया गया। मीन्स कि उनकी खुद की पर्सनल उनकी खुद की पर्सनल क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, नेच नेचुरल नेचुरलिटी से उस उनमें अंदर क्या गुण है, वो चीज़ें जो है प्राकृतिक विवरण कहेंगे, वो चीज़ें दूसरी तरह की दूसरी तरह की स्टाइल में आती थी, ठीक। देखें अब कुछ एक इम्पॉर्टेंट काम है, आपसे पूछा जाएगा कि हेड ऑफ अननोन रोमन, अज्ञात रोमन के मुख ये कहाँ मिले थे, तो ये हमारे यही रोमन साम्राज्य के समय मिले थे। अभी कहाँ पे है ये, तो ये बोस्टन संग्रहालय रोम में ही है, जो वहीं पे है। ये क्या है देखिए, तो एक अपरिवर्तनीय इच्छा की प्रवृत्ति का प्रतीक एक व्यक्ति की यह रचना और प्रमुख व्यक्ति व्यक्तित्व तीव्रता से यथार्थवादी है, ठीक है। मूर्तिकार इस व्यक्तित्व को गढ़ते हुए बाद की शारीरिक विशेषताओं को दिखाने का प्रयत्न किया है। आ, बाद में उसने माथे, ईगल जैसी नाक है ना, माथे देख लें, सॉरी माथा देखें आप, उसमें ईगल जैसी नोज इसकी और आ, उसकी ठुड्डी के नीचे की त्वचा बताइए, ठीक है। ये जो ये, ये जो पूरा सल कर्ड्स आ रहे हैं वो सब चीज़ें उनने इसके ज़रिए दिखाई है।
ठीक है, ये भी मार्बल का ही बना गया है, लिखा नहीं था मैंने। अब दूसरा क्या है, तो ये एम्परर ऑगस्टस का sculpture है, सम्राट अगस्टस की मूर्ति का कहते हैं इसको, और इसको प्राइमा पोर्टा भी कहते हैं, है ना। तो वो ये कहाँ पे है, तो ये वेटिकन म्यूजियम में है, मार्बल से बना है ये भी। इसमें देखिए किस तरह का फॉर्म है, हम देखते हैं उसको। सम्राट एक लिनन बनियान पहने हुए आराम से खड़े हुए दिखाए गए हैं, देख सकते हैं आप साथ सामने, है ना। उन्होंने एक धातु का कवच भी पहना है, ठीक है, वो आप देख लें, मार्बल की मूर्ति है, उनमें ऐसे उनने एक धातु का कवच भी पहना है जो चमड़े से बना है। उनकी बाईं बाह पर एक गौरव सैन्य, गौरव का प्रतीक, वह अपने दाएँ हाथ में एक उंगली की ओर इशारा कर रहा है। मतलब ये आप देख रहे हैं एक उंगली की ओर वो लोग इशारा कर रहे हैं, और लगता ये है कि उनने जो दूसरे हाथ है उससे एक अपने कर्मचारी को पकड़े हुए हैं। ये देखिए, ये आप ये हैं, ऐसा लग रहा है कि ये इस डोर से इसको पकड़े हुए हैं। तो ये चीज़ उनका एक फॉर्म है, ये देखिएगा नीचे एक छोटा सा ये भी है, इसको ना भूलिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ थी, ये दूसरी मूर्ति हमारी ऑगस्टस जी की मूर्ति। एक और क्या है ये, तो ये मैं बताना चाहती हूँ कि इस प्रकार की देखिए बिल्कुल हेड तक बस्ट मूर्तियाँ भी उनने बनाई है। कैसा राजा वेस्पियन का धड़, bust idol of emperor Vespasian, ये भी ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में है, संगमरमर से बनी गई है ये। इसका क्या स्पेशलिटी है, तो चमकदार आँखें, तंग होठ और जोरदार ठोड़ी है। भौतिक विशेषताओं में हमें उनके सैन्य व्यक्तित्व के बारे में सूचित करता है, ठीक है। एक मतलब एक ऐसा दिखता ना मिलिट्री पर्सोनिफिकेशन, उसका मतलब उस तरह के उनके व्यक्तित्व को शो करता है। अब आप लोग एक चीज़ दिखाना चाहूँगी कि इनकी ये देखिए, ये जो कपड़ों की सिकुड़न और ये सब कितना नेचुरल है, और फेस ऑल्सो कितना नेचुरल है सब चीज़ें वो। तो वो हम बोलेंगे कि जो Portrait sculpture का स्पेशलिस्ट था, और रोम साम्राज्य के समय ये एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ, ठीक है। तो ये तो था हमारे मूर्तिकला। अब हम थोड़ी सी पेंटिंग्स भी देख लेते हैं। आर्किटेक्चर जितना बड़ा नहीं है लेकिन फिर भी है, स्टडी तो करना है। तो रोमन साम्राज्य के पूर्वी क्षेत्रों में केवल डोरिपरस में ही कुछ कार्य शेष है। कहाँ पे? डुरायोरोपस, डुरायोरोपस में। पोम्पोई हेराक्लिनियम में इसकी तुलना नहीं की जा सकती वहाँ पे क्योंकि ज़्यादा है। यहाँ ताबूतों पर के ढकने पर भी मृतक के चित्र बनाए जाते हैं। मीन्स वो जो हम टॉम्ब वगैरह पे उस पे भी उनके मृतक के चित्र बनाए जाते थे। इस पे गौर कीजिएगा कि यहाँ पे मीन्स ऐसा नहीं है कि वो हम देखते थे जैसे जो टॉम्स जो भी डेड हैं उनके ऊपर वो कैटा उसमें फ्लावर्स बना रहे हैं, लीव्स बना रहे हैं और बहुत बहुत चीज़ें, है ना, आकृति। लेकिन यहाँ पे तो उनका पेंटिंग ही बनाने का काम शुरू कर दिया, ठीक है, उनका ही Portrait से ही वो ही बना लेते थे। आगे देखेंगे उसको हम, ठीक है। सर्वाधिक चित्र सॉरी भित्तियों पर फ्रेस्को के अतिरिक्त मणिकुट्टिकम मोसाइक का काम भी किया गया है। सर्वाधिक चित्र पोम्पेई तथा हेराक्लियम के हैं, है ना। खुदाई से ज्ञात हुआ है कि पोम्पेई के लगभग प्रत्येक स्थान पर भित्ति चित्र बने हैं, जिसमें से पैंतीस हजार अभी भी देखे जा सकते हैं। पोम्पेई में बहुत सारे वॉल पेंटिंग्स बने गए हैं। अनेक घरों में वासनामूलक उत्तेजक मूर्तियां और चित्र मिले हैं जो संभवतः नगर वधुओं के आवास समूह से संबंधित है। पोम्पेई के निकट एक भित्ति पर फूलों की देवी फ्लोरा की आकृति भी चित्रित है। ये आप देख सकते हैं, फूलों की देवी फ्लोरा की आकृति, द गॉड ऑफ फ्लावर्स, उनकी आकृति कहाँ पे है? ये पोम्पेई में है। ठीक, आगे देखते हैं। पोम्पेई में मिला सुनहरा क्यूपिड का घर इस क्षेत्र का सबसे प्रभावशाली भवन है। यह हेराक्लियस पोथियास जनोई के चित्र हैं। ठीक है, इस प्रकार के ये चित्र देख सकते हैं आप, ये ये पोम्पेई के क्यूपिड के घर की ये चित्र हैं, वॉल पेंटिंग्स पे बने गए हैं। पोम्पेई के तेल भित्ति चित्र में आज भी उतनी ही चमक है, ऑयल फ्रेस्कोज हैं वो, है ना, ऑयल पेंटिंग्स हैं वो, लेकिन उसमें आज भी इतनी चमक है कि लोग विजिट करते हैं उसको। ठीक है, लकड़ी या पत्थर पर चित्रित इन आकृतियों को साबुन से रगड़ रगड़ कर भी धोया गया, फिर भी उनका रंग रूप नहीं बिगड़ा। क्या देखिए क्या चमक थी उसमें, मतलब इतना हमने रगड़ रगड़ के घीस घीस के भी धो दिया, फिर भी वो एज इट इज़ है। भित्ति चित्रों में से काट कर निकाले गए नमूने तथा उत्खनन से ये प्राप्त से प्राप्त राष्ट्रीय पुरातात्विक संग्रहालय नेपल्स में रखा गया है। ठीक है, ये जो भी उनके नमूने वगैरह वहाँ पे रखा गया है। रोमन कला में हेलेनिस्टिक चित्रों की अनुकृतियां भी की गई है। ऑब्वियसली लास्ट पीरियड मतलब बिफोर, इसके बिफोर पीरियड ही था वो, तो उनकी अनुकृतियां तो वो करेंगे ही सही। इसके अतिरिक्त रहस्यों के घर में, मतलब द विला ऑफ मिस्ट्रीज था वहाँ पे, वहाँ पे भी कुछ रोमन भित्ति चित्र मिले गए हैं। ठीक है, हाँ। पोम्पेई में वेतु के घर में बने चित्र में क्यूपिड तथा पुट्टी बाल आकृतियां को विविध मनोरंजक आकृति विधान में अंकित किया गया। ये भी पोम्पेई की ही पेंटिंग थी। और यहाँ पे भी देखिए Cupid the god of love, उनकी और बहुत कुछ बाल आकृतियां भी इस तरह से यहाँ पे बनाई गई है। सिकंदर तथा परवर्ती शासकों के समय के रिलीफ चित्र मर ग्राम्य दृश्यों में पशुओं तथा पक्षियों का निरीक्षण कर आधारित अंकन किया गया है। ठीक है, आगे देखें, रोमन चित्रकला में आकृतियां की सीमा रेखाएं छाया के समान अंकित है। हम्म, अति प्रकाश तथा प्रति छाया के द्वारा गणनशीलता दर्शाई जाती है। डार्क एंड लाइट शेड के द्वारा गणनशीलता जो है उसमें डेप्थ दिखाई जाती है। तथा पृष्ठभूमि को विविध प्रकार से चित्रित भी किया गया है, बैकग्राउंड्स को भी अलग-अलग टाइप से चित्रित किया गया है। एक अब ये चीज़ देखिए, मकबरों के भित्ति चित्र में मृतकों की व्यक्ति चित्र वाला पदक हट के लिए विजय देविया ग्लोव पर कड़ी दिखाई गई है। ठीक है, ये एक चीज़ बहुत है कि जहाँ वो डेड होते थे उसके ऊपर उनकी व्यक्ति चित्र बना दिया जाता था। ये कुछ नया सा दिखा है यहाँ पे। फायुम तथा एंटीओक आदि में मृतकों के ताबूत पर मृतक शबीब चित्रित है। ये देखिए, ये फायुम का है, इस तरह का ये मृतक शरीर यहाँ पे चित्रित किया गया है। ठीक है, देखें आगे, रोमन भित्ति चित्र की परवर्ती युग की एक विशेषता यह भी मिलती है कि दीवारों पर चित्रित वस्तुओं में प्रकाश की मात्रा उतनी ही अंकित की गई जितनी कमरे में वास्तव में होती है। उससे चित्र तथा कमरे में सामंजस्य, वो उनको ऐसा लगता है कि एक बैलेंस उत्पन्न होता है, इसलिए वहाँ पे उनकी जो लाइट है वो उतनी रखी गई जितनी नॉर्मल रूम में रहती है। उस प्रकार से थोड़ा सा इनका लाइट उस पर उनने काम किया। रोमन कला की एक और विशेष एनी एक एक मिनट, हम्म रोमन कला की एक ये भी विशेषता थी, आ, समय तथा विस्तार को चित्रों में प्रस्तुत करने से संबंधित है। कुछ दृश्यों में कतिपय आकृतियां बहुत अधिक स्थान घेरे हुए हैं और वे एक बिंदु परिप्रेक्ष्य वन पॉइंट पर्सपेक्टिव में देखी जाने वाली जैसी लगती है। जैसे कि मतलब किसी में, जैसे कि हेराक्लिनियम के चित्र की हेराक्लिस तथा टोलीफोस की आकृति आदि एक बिंदु पर परिप्रेक्ष्य की एनी आकृति भी मिलती है। मीन्स वो लोग वन पॉइंट पर्सपेक्टिव को देख के कंपोज करते हैं। ये हेराक्लिस और टेलीफोस का है। और इस तरह से देखिए, ये हम देखेंगे कि एक उनका अलग डेफिनेशन भी पर्सपेक्टिव के दृश्य से उनने क्रिएट किया था रोमन ने। ठीक, उनका पर्सपेक्टिव के नाम से जाना जाता है। कंपैरिजन रिनाइसेंस का करें हम तो भी कुछ लोग कहते हैं कि इनके समय का जो परिप्रेक्ष्य था वो ज़्यादा सही था, सटीक था। आते हैं मणिकुट्टिम मोसाइक्स कुछ में से मिले तो चतुर्थ शती ईसा पूर्व के सिकंदर तथा डोरियास के युद्ध से संबंधित मणिकुट्टिम चित्र हैं। ठीक है, फोर्टीन सेंचुरी ईसा, फोर्थ सेंचुरी ईसा पूर्व में जो सिकंदर और डोरियस का युद्ध हुआ था उसके संबंधित भी मणिकुट्टिम है। देखिए आप, ये देखिए, दिख रहा है, ये मोसाइक्स हैं दोस्तों, पेंटिंग्स नहीं है, ये मोसाइक्स हैं, अलग अलग जो भी जिस भी मटेरियल्स से बने हैं उसके ये बने गए हैं। ये युद्ध दृश्य, ये चीज़ें यहाँ पे प्राप्त हुई है। आगे द्वितीय शती ईसा पूर्व में मणिकुट्टिम अलंकरणों में मानव आकृतियों का प्रयोग विशेष रूप से होने लगा। ठीक है, पलमीरा, फिलिपोपोलिस, बालबाक, बैरुत, बिब्लोस, अपेमा आदि में स्तंभ युक्त भागों में, मंडपों में इनका अंकन हुआ। मीन्स अब मोज़ेक फॉर्म में भी mosaic is not easy, but उसके लिए मणिकुट्टिम के लिए भी जैसे वो लोग मानव आकृतियों का चित्रण करने लगे। ठीक है।
प्रसिद्ध रोमन चित्रकार कौन कौन हैं? तो देखिए, इनका कुछ इतना डिटेल हमें पढ़ना नहीं है क्योंकि इतना कंटेंट भी अवेलेबल नहीं होता, कोई बुक्स में भी इतना नहीं वर्णित है। जैसे हमने ग्रीक का पढ़ा था अलग, वो चीज़ मैं मानती हूँ और आगे भी हम पढ़ेंगे जो अलग आर्टिस्ट का डिस्क्रिप्शन, पर इसमें बस आप थोड़ा सा नाम के उससे याद रख लीजिए कि रोमन पेंटर्स ये ये थे। कौन कौन? गोर्गैसोस, डेमोफिलोस, फैबियास, पिक्टर, पेक्यूवियास, मेटाडरोस, कैरोपियन, सेपोलिस, डायो डायोनिसस, एंटीकॉस, गैबिनिस। अब ये आपको यूँ याद रखना है कि कभी कहीं कुछ टाइमलाइन वगैरह में, मैच द कॉलम्स, इनमें अगर आ भी जाते हैं तो आपको पता हो कि ये जो आर्टिस्ट हैं ये रोमन साम्राज्य के समय के आर्टिस्ट थे। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह का मोज़ेक का काम हुआ है। आप देख सकते हैं कितना पोर्ट्रेट वगैरह वो सब चीज़ें दिखा के भी उनका फेस वगैरह वो सब कितना सही बनाया गया है, जबकि ये कोई पेंटिंग नहीं है, ब्रश लेके नहीं पेंट किया गया है, ये मणिकोट्टिम है, ये मोज़ाइक्स है, मोज़ाइक का काम है। तो बहुत अंतर है, बहुत चेंज हो चुका है कला, देखेंगे हम रोम आर्ट से तो। तो उम्मीद है आपने, हमने रोम का इंट्रोडक्शन, उसका आर्किटेक्चर, वास्तुकला, मूर्तिकला पढ़ लिया है। मानूंगी मैं कंपैरिजन आर्किटेक्चर को ज़्यादा पढ़ना है और ज़्यादा अच्छे से वो याद रहेगा और उनके क्वेश्चंस भी आते हैं, तो वो आप लोग बिल्कुल तैयार कर लें। आज मूर्तिकला और चित्रकला भी हमने डिस्कस कर लिया है दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, उससे मुझे पता चलता है कि कितने लोग पसंद कर रहे हैं। और जो भी कमेंट्स हो आपका, जो भी डाउट्स हैं आपके, देखिए गलती सबसे होती है, हो सकता है वीडियो में आ, कुछ चीज़ गलत भी हो गई हो मुझसे, कुछ गलती हो गई हो, आ, तो वो भी आप मुझे मेंशन कर सकते हैं, you are most welcome. और अगर कोई डाउट्स आते हैं उसके लिए भी बिल्कुल आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कीजिए, कमेंट सेक्शन पे ड्रॉप कीजिए कमेंट्स, और instagram, टेलीग्राम उससे भी जुड़ सकते हैं दोस्तों। क्वेश्चंस अभी मैं रोज़ दे रही हूँ आपको, उम्मीद है आपने देख ही लिया होगा वो तो, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं क्या है। रोमन साम्राज्य चौथी शताब्दी के अंत पर, अब ये तो हमारा रोम का कंप्लीट हो गया है ना, लेकिन अब जो अगला वीडियो हमको देना है थोड़ा सा बचा है तो हम देख लेते हैं क्या है। तो रोमन साम्राज्य चौथी शताब्दी के अंत और पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व की शुरुआत में विभाजित था, ठीक है, शताब्दी है ना, ईसवी, ईसा पूर्व नहीं। रोमन साम्राज्य के पतन के साथ मीन्स जब वो डाउन हुआ, प्राचीन युग समाप्त हो गया और मध्य युग की स्टार्टिंग हुई, ठीक है। 476 ईस्वी में एक रोमन साम्राज्य की हार निश्चित रूप से इस जंक्शन की चिन्हित करने के लिए उपयोग की जाती है, जिसमें से मध्य युग की शुरुआत कहा जाता है, मतलब ये कहा जाता है कि ये एंड हुआ और मध्य युग की स्टार्टिंग हो गई। यह युग 1453 ईसा तक चला, कौन सा? मध्य युग।
यह कला जो रोमन कला के पतन और गोथिक कला के उद्भव के बीच में हुई, उसको मेडिवल आर्ट कहा जाता है। तो दोस्तों, ये आपने अगर मेरे से आप टाइमलाइन देखे होंगे तो आपने ये देखा होगा क्या हमारा प्रागैतिहासिक कला कंप्लीट हो चुका है और आज हमारा एंशिएंट आर्ट भी कंप्लीट हो रहा है। रोमन कला के साथ आपका प्राचीन कला भी कंप्लीट हो रही है और अब हम जो शुरू करेंगे वो अब मध्यकाल शुरू करेंगे, मेडिवियल पीरियड शुरू करेंगे कि क्या चेंजेस आए रोमन, जब रोम एम्पायर का पतन हुआ तो उसके बाद जो गॉथिक शैली जब तक पनपी नहीं तब तक का जो पीरियड था थाउजेंड ईयर्स अप्रॉक्स का, वो पीरियड मेडिवियल आर्ट कहलाया। तो उस समय क्या-क्या काम हुआ, कैसा, वो सब चीज़ें पढ़ेंगे अगले वीडियो में। तो थैंक यू सो मच दोस्तों। अगले उसमें मेडिवियल आर्ट का सबसे पहला टॉपिक जब क्रिश्चियनिटी डेवलप होने लगी, एंशिएंट क्रिश्चियन आर्ट लेके आएंगे, आरंभिक ईसाई कला। उम्मीद है आपको वो पसंद आएगा। और दोस्तों अब एग्ज़ाम बहुत पास है तो प्लीज़ डेली क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए। टेलीग्राम पे आप जुड़े हैं तो भी मैं क्वेश्चंस आपके डालती रहूँगी, आप उसको सॉल्व करें। पहले दिन क्वेश्चंस का आंसर्स सॉल्व करें, उसके बाद आंसर्स से मैच भी करें। So thank you so much दोस्तों, wish you a very all the best.